बल सभी और है। बल जगत को गतिमान रखता है। जब वस्तु गतिमान रहती है, तब बल उनकी गति कम या ज़्यादा कर सकता है। हम हमारे रोज़मर्रा के कामों में अनेक प्रकार के बल इस्तेमाल करते हैं। आइए इसके बारे में अधिक जानकारी लेते हैं। जब हम गेंद नीचे फेंकते हैं, तब वह ज़मीन पर गिरती है और जब हम गेंद हवा में उछालते हैं, तब कुछ देर के बाद भी वह ज़मीन पर ही गिरती है। इसका कारण पृथ्वी है। गुरुत्वाकर्षण एक ऐसा बल है जो वस्तुओं को एक साथ रखता है। गुरुत्वाकर्षण सौर मंडल के ग्रहों को सूरज की परिक्रमा में बांधे रखता है। पृथ्वी पर सभी और गुरुत्वाकर्षण का परिणाम देखा जा सकता है। सभी वस्तुएँ जिन्हें वस्तुमान है, वे गुरुत्वीय बल तैयार करती हैं। जितना ज़्यादा वस्तुमान, उतना ज़्यादा बल। जब हम ज़मीन पर चलते हैं, गेंद उठाते हैं अथवा अन्य कुछ वस्तुएँ उठाते हैं, तब हम गुरुत्वाकर्षण महसूस करते हैं। कोई भी वस्तु जब पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के कारण खींची जाती है, उसे वज़न कहते हैं। यद्यपि लोग कभी-कभी वस्तुमान और वज़न इन शब्दों को समानार्थी रूप में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये दोनों भिन्न हैं। वस्तुमान का अर्थ वस्तु में द्रव्य का प्रमाण होता है। वस्तु पर गुरुत्वीय आकर्षण उस वस्तु का वज़न दर्शाता है। भिन्न-भिन्न आकर्षण बलों के कारण वज़न में भी भिन्नता आती है। इसी कारण चाँद पर वस्तु का वज़न अलग रहता है। अगली कक्षाओं में आप वस्तुमान और वज़न के बारे में अधिक जानकारी लेने वाले हैं। हम लोहे की ये पिंस लेंगे। अगर हम इस चुंबक को इन पिंस के पास लाएँ तो क्या होगा? चुंबक सभी पिंस को आकर्षित करेगा। चुंबकत्व यह ऐसा बल है जो दूरी पर कार्य करता है। पिंस प्रायः चुंबक के अग्रभाग और अंतिम भाग पर चिपकेंगी। चुंबकीय बल यह छोरों पर अधिक रहता है। इन्हें ध्रुव कहते हैं। हर एक चुंबक में उत्तर ध्रुव और दक्षिण ध्रुव होता है। जब चुंबक को हवा में टांगा जाता है, किसी भी चुंबक के दोनों सिरों पर चुंबकीय असर सर्वाधिक होता है। इन सिरों को उत्तर ध्रुव तथा दक्षिण ध्रुव कहते हैं। सोचिए इन तांबे के तारों का क्या होगा? क्या वे चुंबक द्वारा आकर्षित होंगी? नहीं। लोहा, निकेल, कोबाल्ट जैसे चुंबकीय धातु या पदार्थ ही चुंबक द्वारा आकर्षित किए जाते हैं। इस प्लास्टिक की गेंद का क्या होगा? क्यों ना आप स्वयं ये करके देखें।
जब हम हमारा जैकेट निकालते हैं, तब क्या आपने कभी चिंगारी महसूस की है? या जब आप दरवाजे की चिटकनी छूते हैं, तब क्या आपको कोई झटका महसूस हुआ है? ये इसलिए होता है क्योंकि आपका शरीर बिजली का संकलन करता है। इस चिंगारी को या इस झटके को ही स्थिर विद्युत बल कहते हैं। इलेक्ट्रॉन जो एक ही स्थान पर बने रहते हैं या एक ही जगह पर इकट्ठा होते हैं, ऐसा मुख्यतः ठंड और शुष्क दिनों में होता है। जब हमें अपनी साइकिल को रोकना होता है, तब हम ब्रेक लगाते हैं। ब्रेक पहिए के विरुद्ध दिशा में घिसता जाता है और पहिए को घूमने से रोकता है। पहिए को रोकने वाले इस प्रक्रिया को ही घर्षण कहते हैं। घर्षण यह ऐसा बल है जो एक दूसरे पर फिसलती वस्तुओं की गति को रोकता है। घर्षण का निर्माण होता है क्योंकि सभी वस्तुओं का पृष्ठभाग खुरदरा होता है। बिल्कुल चिकनी और समतल दिखने वाली वस्तुओं में भी कुछ भाग ऐसा होता है जो चिकना नहीं होता। जब कोई वस्तु दूसरी वस्तु पर सरकती है, तब यह खुरदरे भाग आपस में खिंच जाते हैं। इस घर्षण के कारण वस्तुओं की गति धीमी होते होते अंत में थम जाती है। जब हमें रुकना होता है, तब घर्षण अच्छा होता है। हमें कभी-कभी घर्षण कम करने की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि हमें गति में सहजता अपेक्षित होती है। क्या आप बता सकते हैं कि हम साइकिल में लुब्रिकेंट अर्थात स्नेहक जैसे ग्रीस या तेल क्यों डालते हैं? जब हम साइकिल के जोड़ों में और चेन में ये स्नेहक डालते हैं, तब वह घर्षण कम करता है। इसका कारण है कि स्नेहक अर्थात लुब्रिकेंट ये अत्यधिक चिकना और फिसलने वाला पदार्थ है जो घर्षण कम करता है। चलिए रंगों के इन दो डिब्बों को एक के ऊपर एक रखते हैं। अब हम ऊपरी डिब्बे को घुमाने का प्रयास करते हैं, लेकिन वो ज़रा भी हिल नहीं रहा। अब हम ऊपरी और नीचे वाले डिब्बे के बीच में कुछ कंचे रखेंगे। क्या अब ऊपर वाला डिब्बा हिल पाएगा? अब ऊपरी डब्बा आसानी से घूम सकता है। आप स्वयं ये करके देखिए और निष्कर्ष का विश्लेषण कीजिए। घर्षण न हो तो पत्तों का घर गिर जाएगा। जब तक पत्ते खड़े कोण में होते हैं, तब तक पत्तों में आपस में जो घर्षण होता है, वह उन्हें उस स्थान पर बनाए रखता है। इस दीवार से सटक कर जो सीढ़ी है, उसके बारे में भी यही सत्य है। सारांश, बल सभी ओर रहता है। बल जगत को गतिमान रखता है। जब वस्तुएँ गतिमान होती हैं, तब बल उनकी गति कम अथवा अधिक कर सकता है। बल वस्तु की दिशा भी बदल सकता है।
बल यह न्यूटन इकाई में नापा जाता है। अब आप भी इस सिद्धांत को अच्छे से समझने के लिए हमने जिन गतिविधियों के बारे में चर्चा की है, वे करके देखें।